दोस्तों, आज से हम एक नई सीरीज शुरू कर रहे हैं जो है छोटी जासूसी कहानियों की सीरीज यानी शॉर्ट Detective stories. इस सीरीज में आप सुनेंगे दुनिया भर के मशहूर राइटर्स की छोटी जासूसी कहानियां। ये कहानियां छोटी ज़रूर हैं, लेकिन अपने थ्रिल और रोमांच में किसी भी तरह से बड़ी कहानियों से कम नहीं है। इनमें आपको कई अलग-अलग तरह के रंग देखने को मिलेंगे। इनमें जासूसी भी होगी, इनमें थ्रिल भी होगा, रहस्य और रोमांच तो होगा ही, और कभी-कभी कॉमेडी का तड़का भी। हमारे चैनल की बाकी दूसरी सीरीज़ की तरह इस सीरीज़ की कहानियां भी बीच-बीच में आती रहेंगी, यानी ये हर रोज़ लगातार पोस्ट नहीं होंगी, लेकिन बीच-बीच में कभी-कभी short stories आती रहेंगी। आज की short story का नाम है पिस्तौल का भूत। तो आइए बिना देर किए शुरू करते हैं ये छोटी मज़ेदार कहानी। 500 आदमियों ने महान जादूगर गोलकुंडा की हत्या होते देखी, वो भी उसके सहायक मेफिस्टो के हाथों। लेकिन फिर भी किसी को नहीं मालूम था कि हत्या हुई कैसे। आज की रात अपने आप में बड़ी ही खास थी। आज के बाद जादूगर गोलकुंडा अपने स्टेज प्रदर्शन से हमेशा के लिए संन्यास ले रहा था। इसीलिए आज उसने अपने दर्शकों को वो खेल सबसे पहले दिखाने का फैसला किया था जो वो हमेशा अपने शो के आखिर में दिखाया करता था। यानी आज के अपने आखिरी शो की शुरुआत वो अपने अंतिम खेल से करने जा रहा था। इसीलिए आज की रात जैसे ही पर्दा उठा, सारे दर्शक बड़ी ही उत्सुकता के साथ उस खाली स्टेज को देखने लगे जिसके पीछे एक गहरा काला पर्दा टंगा हुआ था। कुछ पल तक स्टेज पर और उसके साथ-साथ पूरे हॉल में भी एक पिन ड्रॉप साइलेंस जैसा ज़बरदस्त सन्नाटा छाया रहा। फिर रोशनियां मध्यम होते हुए बुझ गईं और स्टेज पर जादूगर गोलकुंडा की जगमगाती आकृति दिखाई देने लगी। उसने एक रेशमी हैट के साथ लंबा सा लबादा पहना हुआ था। स्टेज पर छाए अंधेरे में वो आकृति हवा में तैरती हुई सी नजर आ रही थी। उसके साथ ही जादूगर गोलकुंडा जैसी ही दो और आकृतियां दाएं बाएं किनारों से निकलकर स्टेज के बीच की तरफ बढ़ीं। उन दोनों की वेशभूषा भी बिल्कुल पहले वाले के जैसी ही थी। जैसे ही वो दोनों आकृतियां पहले वाली के नज़दीक पहुंचीं, तभी एक जोरदार धमाके के साथ आंखें चौंधिया देने वाली सफ़ेद चमक पैदा हुई और लोगों ने देखा कि वो दोनों आकृतियां पहले वाली में समा गईं। अब स्टेज पर महान जादूगर गोलकुंडा अकेला खड़ा मुस्कुरा रहा था। दर्शकों की जोरदार तालियों की आवाज़ से पूरा हॉल गूंज उठा। जादूगर ने अपने दोनों हाथों से ताली बजाई और अचानक ही स्टेज पर एक घोड़ा उसके इर्द गिर्द दौड़ने लगा। देखते ही देखते उसके शरीर से चिंगारियां सी छूटने लगीं, जो फौरन ही आतिशबाजी में बदल गईं। कुछ देर बाद वहां एक बार फिर से ना आतिशबाजी थी और ना घोड़ा, बस अकेला जादूगर गोलकुंडा खड़ा मुस्कुरा रहा था। लोगों की तालियां अभी थमी भी नहीं थीं कि उसने अपने सिर से हैट उतारा। पहले तो उसने उसमें से तरह तरह के रुमाल और रंग बिरंगे रिबन निकाल कर दिखाए। उसके बाद उसने उनमें से खरगोश और कबूतर निकालने शुरू कर दिए।
उन्हें निकालने के बाद उसने हैट को घुमा फिराकर इस तरह दिखाया जैसे जाहिर करना चाहता हो कि वो बिल्कुल खाली हो गया है, और फिर उसने उसे लापरवाही के साथ स्टेज के एक कोने में फेंक दिया। लेकिन आश्चर्य, जिस जगह पर हैट जाकर गिरा था वहां एक सुंदर सी लड़की बैठी दिखाई दे रही थी, किसी पत्थर की मूर्ति की तरह। गोलकुंडा ने ताली बजाई तो मानो उसमें अचानक जान पड़ गई और वो एक झटके के साथ उछलकर किसी नर्तकी की तरह अलग अलग मुद्राओं में इधर उधर उछलती हुई नाचने लगी। जादूगर गोलकुंडा भी उसका हाथ पकड़कर उसके साथ नाचने लगा। वो लड़की को कभी इस बगल के नीचे से निकालता, कभी उस बगल के नीचे से। अचानक ही उसने लड़की को दर्शकों की तरफ उछालकर फेंक दिया। उसके साथ ही लड़की गायब और दर्शकों के ऊपर फूल बरसने लगे। सारा हॉल एक बार फिर से तालियों से गूंज उठा। जादूगर गोलकुंडा के प्रारंभिक परिचय के इस खेल का एक हिस्सा ये भी था कि जब वो झुक झुक कर दर्शकों की प्रशंसा और उनकी तालियों को स्वीकार कर रहा था तो तभी उसका सहायक मेफिस्टो पीछे से स्टेज पर आकर अपना खेल दिखाने लगा। गोलकुंडा ने उसे समझाने की कोशिश की कि अभी उसका खेल खत्म नहीं हुआ है और उसके बाद वो अपना खेल दिखा सकता है, लेकिन मेफिस्टो नहीं माना, बल्कि उसने गुस्से में आकर गोलकुंडा को स्टेज पर पटक दिया और एक बड़ी सी चादर में लपेटकर उसकी गठरी बना दी। गठरी को उठाकर एक बक्से में डाला और उसके बाद बड़ी ही बेरहमी के साथ उसने एक कुल्हाड़ी से उस बक्से के टुकड़े टुकड़े कर दिए। अपनी इस कामयाबी पर मेफिस्टो अपने चौक जैसे सफ़ेद चेहरे के साथ दर्शकों की ओर मुड़ा और शाबाशी की उम्मीद में हाथ फैलाकर आगे को झुका, लेकिन तुरंत ही चौंक कर वो बुरी तरह उछल पड़ा, क्योंकि उसी समय उसके पीछे से जादूगर गोलकुंडा ने विंग्स से निकलकर उसके कंधे पर हाथ रख दिया था। दर्शकों का हंसते हंसते बुरा हाल था। इस शुरुआती मनोरंजन के बाद असली खेल शुरू करने के लिए स्टेज साफ कर दिया गया। इस खेल में मेफिस्टो को एक पिस्तौल से गोली चलानी थी और जादूगर गोलकुंडा को उस गोली को अपने दांतों से पकड़ना था। दर्शकों में से कुछ लोगों को स्टेज पर बुलाया गया ताकि वो पिस्तौल और गोली की असलियत को जांच सकें। उन्हीं में भारी बदन और घनी मूंछों वाला एक चालीस साल का और काफ़ी रौब दाब वाला आदमी भी था। उसने पिस्तौल को जिस तरह से उलट पलट कर देखा, उससे लगा कि उसे इन चीज़ों की काफ़ी पहचान थी। जादूगर गोलकुंडा ने उससे सवाल किया, लगता है आपको इन चीज़ों की अच्छी जानकारी है, होनी ही चाहिए। उस व्यक्ति ने गंभीरता से अपनी गर्दन हिलाते हुए कहा, क्या मैं आपका शुभ नाम जान सकता हूँ? जी हाँ, ज़रूर। मेरा नाम हॉपकिंस है, स्टैनली हॉपकिंस, और मैं स्कॉटलैंड यार्ड में सुपरिटेंडेंट हूँ। बहुत खूब सर, मैंने आपका नाम अखबारों में काफ़ी पढ़ा है। बहुत से बड़े बड़े मुजरिमों को पकड़ा है आपने। मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आप मेरा शो देखने के लिए आए। अब इस पिस्तौल को अच्छी तरह से चेक करके क्या आप हम सब लोगों को ये बताने की मेहरबानी करेंगे कि ये असली है या नकली? हॉपकिंस ने पिस्तौल को अच्छी तरह से जांचा परखा और फिर जादूगर को वापस करते हुए बोला, ये बिल्कुल असली है। जादूगर गोलकुंडा ने वो पिस्तौल अपने सहायक मैफिस्टो को सौंप दी और फिर स्टेज पर बुलाए गए सभी दर्शकों को धन्यवाद के साथ वहाँ से विदा कर दिया। रोशनियाँ मध्यम होने लगीं और फिर बुझ गईं। अब तेज रोशनी के दो गोले स्टेज के पिछले छोर पर टंगे काले पर्दे के पास एक दूसरे से करीब दस फीट की दूरी पर अलग अलग चमक रहे थे। रोशनी के उन घेरों के बीच अब जादूगर गोलकुंडा और उसका सहायक मैफिस्टो काली पोशाकों में अलग अलग एक दूसरे के आमने सामने खड़े थे। हॉल में चारों तरफ़ सन्नाटा छाया हुआ था। अपने दोस्त के साथ की सीट पर बैठा हॉपकिंस बड़े ही ध्यान से उन दोनों की सारी गतिविधियों को देख रहा था। काले दस्ताने पहने मैफिस्टो ने अपने दोनों हाथों से रिवॉल्वर पकड़े हुए उनको अपने सिर से ऊपर हवा में उठाया। हॉपकिंस की निगाहें बराबर उसकी एक एक गतिविधि को ध्यान से देख रही थीं और रोशनी के घेरे से बाहर निकल जाने के बावजूद पिस्तौल की आकृति उसे साफ़ नज़र आ रही थी। उसके बाद मैफिस्टो ने एक झटके के साथ अपने हाथ नीचे किए और पिस्तौल सीधी जादूगर गोलकुंडा की तरफ़ तान दी। अब हॉपकिंस की आँखें जादूगर गोलकुंडा पर जमी हुई थीं। अचानक उसे उसके चेहरे पर कुछ उलझन और आश्चर्य के भाव उभरते दिखाई दिए। हॉपकिंस ने स्टेज की दाहिनी तरफ़ नज़रें घुमाई, मगर वहाँ उसे अंधेरे के अलावा और कुछ नज़र नहीं आया। इस बीच धमाके के साथ एक गोली चली और हॉपकिंस की नज़रें तुरंत ही जादूगर गोलकुंडा की तरफ़ वापस घूम गईं, जो एक भयानक चीख के साथ स्टेज पर गिर पड़ा था। उसके मुँह पर लाल रंग के छींटे से उभर आए थे, जो पहले वहाँ नहीं थे। उसके बाद तो सारे हॉल में एक साथ कई चीखें गूंज उठीं। थिएटर हॉल के मैनेजर रॉबर्ट ऑडी की उस समय ऐसी हालत थी, मानो उसे मिर्गी का दौरा पड़ने वाला हो। भावावेश के कारण उसका पूरा बदन काँप रहा था। वो हकलाते हुए बोला, मगर ये कैसे हो गया? आज तक तो अभी, आज तक तो कभी ऐसा नहीं हुआ। सुपरिटेंडेंट हॉपकिंस ने तीखे स्वर में कहा, लेकिन आज तो हो गया। वो दोनों उस थिएटर हॉल के स्टेज पर खड़े थे जो अब बिल्कुल खाली था, क्योंकि पुलिस की टीम वहाँ आकर शुरुआती जाँच पड़ताल करने और जादूगर गोलकुंडा की लाश को पोस्टमार्टम के लिए भिजवाने के बाद वहाँ से जा चुकी थी। इस बीच ये आश्चर्यजनक तथ्य उभर कर सामने आ चुका था कि जादूगर की मौत पिस्तौल की गोली लगने की वजह से हुई थी। उसमें भी किसी को कोई संदेह नहीं था, क्योंकि वो वर्षों से उसके साथ वो खेल करता आ रहा था। तो फिर यह हत्या किसने और कैसे की? मैनेजर ने बौखलाई सी आवाज़ में कहा, ये जो भी हुआ वो एकदम असंभव सा है। उसके पीछे से एक गूंजती हुई आवाज़ सुनाई दी, आज के ज़माने में कुछ भी असंभव नहीं है मिस्टर मैनेजर। रॉबर्ट ऑडी ने फुर्ती से घूमकर देखा। करीब साठ साल का एक दुबला पतला आदमी उसे दिखाई दिया, जिसके काले बालों के बीच से सफेदी झांक रही थी। उस आदमी को रॉबर्ट ने हॉपकिंस के साथ ही स्टेज पर चढ़ते देखा था, लेकिन वो ये नहीं जानता था कि वो कौन था।
उसने हॉपकिंस से पूछा, ये आपके ही डिपार्टमेंट से हैं शायद? हॉपकिंस ने जवाब दिया, ये मेरे दोस्त हैं। हम दोनों को ही असंभव और आश्चर्यजनक बातों को जानने और समझने का शौक है। इसीलिए इस तरह के जादू के शो और खेल तमाशे हम दोनों अक्सर देखते रहते हैं। उस वृद्ध पुरुष ने कहा, हालाँकि सब जानते हैं कि इस तरह के सारे खेल हाथ की सफ़ाई और कुछ वैज्ञानिक उपकरणों की सहायता से दिखाए जाते हैं, लेकिन मुझे हमेशा ये जानने में दिलचस्पी रहती है कि ये लोग ये सारे काम करते कैसे हैं। जादूगर लोग अपने भेद किसी को पता नहीं लगने देते। खास तौर से गोलकुंडा तो अपने भेदों को गुप्त रखने के मामले में बहुत ही सावधान रहता था। अपने खेल दिखाते वक्त वो स्टेज के दोनों तरफ़ के विंग्स एकदम खाली रखता था। यहाँ तक कि अपने सहायकों में से भी किसी को वहाँ खड़े होने नहीं देता था कि कहीं वो उसकी तकनीक को पकड़ ना लें। वो हमेशा सतर्क रहता था कि उसके प्रतिद्वंद्वी जादूगर उसकी ट्रिक्स को चुराने ना पाएँ। हालाँकि उसे अपने प्रदर्शन के लिए कई सहायकों की ज़रूरत होती थी, लेकिन उसकी ज़्यादातर तैयारी वो खुद और उसका भाई ही करते थे। क्या मैफिस्टो उसका सगा भाई है? हॉपकिंस ने मैनेजर से पूछा। मैनेजर ने बताया, सिर्फ़ सगा ही नहीं सर, वो उसका जुड़वां भाई भी है। हालाँकि दोनों की शक्ल आपस में नहीं मिलती है। जादूगर गोलकुंडा का असली नाम रूपर्ट था और मैफिस्टो का असली नाम था अर्नेस्ट। रूपर्ट उससे कुल पंद्रह मिनट पहले पैदा हुआ था। बस यही बात दोनों भाइयों के बीच झगड़े की असली जड़ थी। क्या उसी झगड़े की वजह से रूपर्ट जादूगरी से रिटायर होना चाहता था? हॉपकिंस ने पूछा। रूपर्ट यानी जादूगर गोलकुंडा के स्टेज से रिटायर होने की असली वजह यह है कि उसे न सिर्फ़ बैरोनेट की पदवी मिलने वाली थी, बल्कि साथ में दो लाख पाउंड की अच्छी खासी संपत्ति भी। वृद्ध व्यक्ति के मुँह से ये बात सुनकर मैनेजर ने हैरानी के साथ पूछा, आपको इन सब बातों की जानकारी कैसे है? हॉपकिंस ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, मेरे दोस्त को चर्चित लोगों के बारे में जानकारियाँ हासिल करने का शौक है। फिर वो अपने दोस्त से बोला, हाँ तो हार्लेन, क्या तुम जादूगर गोलकुंडा को बैरोनेट की पदवी मिलने के बारे में कुछ और जानकारी दे सकते हो? जवाब में हार्लेन ने मुस्कुराते हुए बताया, दरअसल रूपर्ट और अर्नेस्ट सालों पहले किसी पारिवारिक झगड़े की वजह से अपना खानदानी घर छोड़कर चले गए थे, जो स्कॉटलैंड में कहीं पर है। अभी हाल ही में उनके पिता की मौत हो गई। बड़ा बेटा होने के नाते रूपर्ट को ही उनकी पदवी और ज़मीन जायदाद का हकदार माना गया। लेकिन ये बात अभी पब्लिक में ज़्यादा आई नहीं है। मैं समझता हूँ कि अर्नेस्ट शायद अपने बड़े भाई को ज़्यादा पसंद नहीं करता था। आप तो उन दोनों को मुझसे ज़्यादा बेहतर ढंग से जानते हैं, मिस्टर मैनेजर। आपका इस बारे में क्या ख्याल है? मैनेजर ने बताया, सच कहूँ तो अर्नेस्ट रूपर्ट से नफरत करता था और वो इस बात को छुपाता भी नहीं था, लेकिन रूपर्ट को इसकी खास परवाह नहीं थी। उसका कहना था कि जब तक अर्नेस्ट उसके साथ सही ढंग से काम कर रहा है, तब तक उसे इस बात की कोई चिंता नहीं है कि वो उसके बारे में क्या सोचता है।
उस नफरत के बावजूद दोनों भाई पिछले कई सालों से एक साथ ये खेल दिखाते आ रहे थे, लेकिन आज तक कभी कोई गड़बड़ नहीं हुई। मिस्टर हार्लन ने कुछ सोचते हुए कहा, ये पहला मौका नहीं है जब मैं जादूगर गोलकुंडा का शो देख रहा था। मिस्टर हॉपकिंस जानते हैं कि मैं उसकी कार्यप्रणाली को समझने के लिए अक्सर ही उसके शो देखता रहता था। मुझे अच्छी तरह से याद है कि आज से पहले वाले शोज़ में मैफिस्टो अपने नंगे हाथों से ही पिस्तौल चलाया करता था, लेकिन आज उसने काले दस्ताने पहने हुए थे। मेरे ख्याल से इसके पीछे कोई ना कोई खास वजह ज़रूर होनी चाहिए। हॉपकिंस ने सवाल किया, लेकिन जिस पिस्तौल से गोली चलाई गई वो कहाँ है? हम जानते हैं कि जब जादूगर गोलकुंडा ने मुझे दर्शकों के साथ स्टेज पर बुलाकर वो पिस्तौल दिखाई थी तो वो असली थी। हम ये भी जानते हैं कि जब उसने मैफिस्टो को पिस्तौल दी तो उसने बड़ी सफाई से असली पिस्तौल अपने चोगे में छिपाकर दूसरी नकली पिस्तौल मैफिस्टो के हवाले की थी, जिसके अंदर नकली गोली थी। मैफिस्टो को उस नकली पिस्तौल से फायर करना था और गोलकुंडा को अपने दांतों से गोली पकड़ने की एक्टिंग करनी थी, जो कि पहले से ही उसके मुंह में मौजूद होनी थी। लेकिन इस बार गोली उसके मुंह में लगी और उसकी असल में मौत हो गई। यानी गोली तो चली, लेकिन किसी भूतिया पिस्तौल से। आप कहना क्या चाहते हैं? हॉपकिंस ने अपनी बात को स्पष्ट करते हुए कहा, अगर हम उसे भूतिया पिस्तौल या पिस्तौल का भूत ना कहें तो और क्या कहें? मैफिस्टो के हाथ में जो नकली पिस्तौल थी उसे तो चलाया ही नहीं गया। हम सबने देखा था कि नकली पिस्तौल में नकली गोली ज्यों की त्यों अपनी जगह पर मौजूद थी और असली पिस्तौल गोली समेत गोलकुंडा के लबादे में मौजूद थी। तो साफ जाहिर है कि दोनों ही पिस्तौलों से गोली नहीं चलाई गई। दोनों साइड के विंग्स में भी उस समय कोई नहीं था। स्टेज पर जो काला पर्दा लटक रहा है उसके पीछे से भी गोली नहीं चलाई गई, क्योंकि अगर वहां से गोली चलती तो पर्दे में सुराख जरूर हुआ होता। ना ये गोली ऊपर से चलाई गई और ना ही दर्शकों की तरफ से, क्योंकि गोली गोलकुंडा के एकदम सामने से आकर सीधी उसके मुंह से टकराई थी। अब ऐसी परिस्थिति में जिस पिस्तौल से गोली चली उसे भूतिया पिस्तौल ना कहें तो और क्या कहें? मैनेजर रॉबर्ट ने एकदम से उछलकर कहा, तभी तो तभी तो मैं कह रहा हूं कि ये असंभव है। किसी पिस्तौल का भूत होना एकदम असंभव है। मिस्टर हार्लन ने अजीब सी नज़रों से मैनेजर को देखा और फिर बोले, मेरा अपना अनुभव है मिस्टर ऑडी कि जटिल परेशानियों के समाधान हमेशा बहुत ही सरल होते हैं। कहने का मतलब ये है कि जो कुछ भी ज़्यादा आश्चर्यजनक और हैरतअंगेज दिखाई देता है उसका भेद उतना ही कम रहस्यमय और एकदम साधारण होता है। मैनेजर ऑडी ने अधीर से स्वर में कहा, हो सकता है आप ठीक कह रहे हों, लेकिन इस सच्चाई को भी तो झुटलाया नहीं जा सकता कि सैकड़ों दर्शकों की निगाहें उस वक्त स्टेज पर जमी हुई थीं।
जब जादूगर गोलकुंडा उनकी आंखों के सामने मरकर स्टेज पर गिरा तो जो पिस्तौल मैफिस्टो के पास थी वो भी उसके हाथों से फिसलकर स्टेज पर गिर गई थी और वो अपनी जगह पर खड़ा हैरानी से मुंह फाड़े अपने भाई की लाश को देखता रहा था। थोड़ी देर के लिए अगर हम ये भी मान लें कि उसके पास कोई दूसरी पिस्तौल थी तो सवाल ये उठता है कि इतनी सी देर में वो गायब कहाँ हो गई। हम सबके साथ आपने भी अपनी आंखों से देखा था कि उस दुर्घटना के बाद मैफिस्टो जहां खड़ा था वहां से वो एक इंच भी इधर उधर नहीं हिला था। ना ही उसने कोई ऐसी वैसी संदिग्ध हरकत की थी, ना ही अपने शरीर को कोई झटका वटका दिया था जिससे लगता कि उसने इधर उधर कोई चीज़ अपने से दूर फेंकने की कोशिश की हो। आप जानते हैं कि पूरे स्टेज के साथ साथ मैफिस्टो की भी तलाशी ली गई थी और कुछ भी बरामद नहीं हुआ था। मिस्टर हार्लन ने बड़े ही शांत और संतुलित स्वर में कहा, हो सकता है उसे इधर उधर कुछ फेंकने की ज़रूरत ही ना पड़ी हो। फेंकने की ज़रूरत ना पड़ी हो? क्या मतलब है आपका? तो फिर वो पिस्तौल कहाँ गई जिससे जादूगर की हत्या की गई? अब ऐसा तो हो नहीं सकता कि वो उसे अपने मुंह में डालकर निगल गया होगा। मिस्टर हार्लन ने थोड़ा मुस्कुराते हुए कहा, मैं आपको ये समझाने की कोशिश कर रहा हूं मिस्टर मैनेजर कि अगर हम थोड़े से दिमाग से काम लेते हुए सारी स्थिति पर विचार करें तो शायद हम उसे बरामद करने में कामयाब हो जाएं जिसे मेरे दोस्त हॉपकिंस ने भूतिया पिस्तौल का नाम दिया है। जवाब में हॉपकिंस धीरे से मुस्कुराया। मैनेजर ने पूछा, लेकिन ये होगा कैसे? हार्लन ने स्टेज की बैकग्राउंड में टंगे काले पर्दे पर हाथ फेरते हुए कहा, ये पर्दा देख रहे हो कितना काला है, और हम सबने ये भी देखा कि मैफिस्टो ने आज काले दस्ताने पहने हुए थे। किसी ऐसी और बात के बारे में आप हमें कोई जानकारी दे सकते हैं जो पहले वाले शोज से थोड़ा हटकर हुई हो? मैनेजर ने सोचते हुए बताया, जी नहीं, ऐसी तो कोई बात मेरे ध्यान में नहीं आ रही, सिवाय इसके कि गोलकुंडा का ये वाला खेल आमतौर पर शो के आखिर में रखा जाता था। इस बात को लेकर दोनों भाइयों में काफ़ी बहस भी हुई थी। मैफिस्टो का कहना था कि अगर अपने शो के आखिरी दिन वो अपनी विदाई के संकेत के रूप में अपने खेलों के ऑर्डर को उल्टा कर देगा तो उसके रिटायरमेंट के बाद भी लोग उसके आखिरी शो की इस खासियत को याद रखेंगे, और आखिरकार गोलकुंडा ने उसकी ये बात मान ली थी। इसके अलावा और कोई खास बात याद नहीं आ रही आपको? जी नहीं, और तो ऐसी कोई बात याद नहीं आ रही जो रूटीन से हटकर रही हो। क्या आज दोनों भाई स्टेज पर पीछे की तरफ इस काले पर्दे के पास खड़े नहीं हुए थे, जबकि आम तौर पर वो स्टेज के अगले हिस्से में खड़े हुआ करते थे? अरे हाँ मिस्टर हार्लन, अब आपने याद दिलाया तो मुझे याद आया कि वाकई ऐसा ही हुआ। मुझे बड़े ही अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है मिस्टर ऑडी कि आपकी याददाश्त काफ़ी कमज़ोर है। मैनेजर रॉबर्ट ने थोड़ा शर्मिंदा होते हुए अपनी गर्दन झुका ली। हॉपकिंस ने अपने मित्र से पूछा, क्या तुम्हें पक्का यकीन है हार्लन कि मैफिस्टो ने ही अपने भाई को मारा है?
हाँ हॉपकिंस, मुझे पूरा यकीन है। तब तो हमें इस बारे में उससे सीधी बात कर लेनी चाहिए। नहीं, अभी नहीं। पहले मैं उसके खिलाफ वो सबूत हासिल कर लूं जो उसके जुर्म को पक्की तरह साबित करे। इतना कहकर वो मैनेजर की तरफ मुड़ा और बोला, तुम्हारे पास कोई सीढ़ी तो होगी, जरा उसे मंगवाओ। रॉबर्ट ऑडी ने सीढ़ी मंगवा दी। हार्लन ने उसे अपने हिसाब से एक जगह खड़ा करवाया और सीढ़ी लाने वाले कर्मचारी को ऊपर के अंधेरे में चढ़ने को कहा, जहां स्टेज पर पर्दे टांगने के लिए पाइप लगे हुए थे। उन्होंने कर्मचारी से कहा, तुम्हें ऊपर जाकर किसी ऐसी चीज़ को ढूंढना है जिसे तुम्हारे हिसाब से वहां नहीं होना चाहिए। कर्मचारी फुर्ती के साथ ऊपर चढ़ गया और कुछ मिनट बाद ही ऊपर से उसकी उत्तेजित सी आवाज़ सुनाई दी, सर, ये यहाँ पाइप के साथ कोई काली सी चीज़ लिपटी हुई है। ओह, ये तो इलास्टिक की एक लचकदार रस्सी है, उसे खोलकर नीचे डाल दो, हार्लन ने कहा। कुछ पल बाद ही एक हल्की काली सी चीज़ लटक कर हवा में झूली और इससे पहले कि वो प्लास्टिक के खिंचाव से उछलकर वापस ऊपर की तरफ जा पाती, वृद्ध हार्लन ने बड़ी ही फुर्ती से अपना हाथ आगे बढ़ाकर उसे पकड़ लिया। फिर उन दोनों से पूछा, तुम लोगों को क्या दिखाई दिया? हॉपकिंस ने कहा, आपने अपना हाथ फैलाया था जैसे हवा में से किसी चीज़ को पकड़ने का अभिनय कर रहे हों। इसके अलावा और क्या देखा? और तो कुछ नहीं देखा। अब ये देखो। हॉपकिंस आगे बढ़ा और अगले ही पल उसके चेहरे पर हैरानी के भाव उभर आए। मिस्टर हार्लन के दुबले पतले से लंबे हाथ में एक बहुत ही छोटी सी पिस्तौल मौजूद थी जो उसकी गोरी हथेली पर साफ नजर आ रही थी। वो एक निहायत ही छोटी पिस्तौल थी जिसकी कुल लंबाई मुश्किल से दस सेंटीमीटर होगी। मिस्टर हार्लन ने मुस्कुराते हुए कहा, ये है तुम्हारी वो भूतिया पिस्तौल या पिस्तौल का भूत जिससे जादूगर गोलकुंडा की हत्या की गई है। अब जरा वो नकली पिस्तौल मंगवाओ। नकली पिस्तौल के आ जाने पर उसने दोनों हाथों में उसे इस तरह पकड़ा कि नकली पिस्तौल तो उसके बाएं हाथ में थी और वो छोटी सी नन्ही पिस्तौल दाएं हाथ में। लेकिन लग ऐसा रहा था जैसे उसने सिर्फ नकली पिस्तौल को ही अपने सामने के किसी अदृश्य निशाने की तरफ ताना हुआ हो। उस समय दोनों ही पिस्तौलें खाली थीं। उसने अपने दाएं हाथ की उंगली से छोटी पिस्तौल का ट्रिगर दबाया और फिर दोनों हाथ ढीले छोड़ दिए। नतीजा ये हुआ कि नकली पिस्तौल उसके हाथों से फिसलकर नीचे स्टेज पर जा गिरी, लेकिन वो छोटी पिस्तौल बैकग्राउंड में काला पर्दा लगा होने के कारण बिना किसी को दिखाई दिए काले रंग की इलास्टिक से खिंचकर ऊपर के अंधेरे में गुम हो गई और उस पाइप के गिर्द अलबेटे खाकर लिपटती चली गई जिससे वो बंधी हुई थी। बौखलाए हुए मैनेजर ने पूछा, लेकिन आपको ये कैसे पता लगा? मेरा मतलब है, आपने इस सब का अंदाज़ा कैसे लगाया? हार्लन ने मुस्कुराते हुए कहा, जब कोई खास काम किसी खास तरीके से किया जाता हो और उसके अंदर एक नहीं बल्कि तीन तीन बदलाव कर दिए जाएं, यानी काले दस्तानों के अलावा न सिर्फ खेल के प्रदर्शन का क्रम बदल दिया जाए।
बल्कि उस खेल में भाग लेने वाले दोनों पात्रों के स्टेज पर खड़े होने की जगह को भी बदल दिया जाए और फिर उनमें से एक की मौत हो जाए तो फिर हमारी देहाती भाषा के अनुसार आदमी ये सोचने पर मजबूर हो ही जाता है कि दाल में ज़रूर कुछ काला है। उसके बाद तो बस फिर सब कुछ तर्कसंगत ढंग से सोचने की बात बाकी रह जाती है। अब हम सारी स्थिति को अपने दिमाग की आंख से शीशे की तरह साफ देख और समझ सकते हैं। मेफिस्टो ने ये छोटी सी पिस्तौल एक पाइप से इलास्टिक की रस्सी द्वारा बांधकर इतनी ऊंचाई पर लटका दी थी कि जब वो अपने हाथ ऊपर उठाए तो ये उसके हाथ में आ जाए, क्योंकि पिस्तौल और इलास्टिक वाली रस्सी के साथ साथ पीछे का पर्दा भी काला था, इसीलिए वो किसी को नज़र नहीं आई। लेकिन फिर भी उसे ये खतरा था कि अगर वो छोटी सी पिस्तौल वहाँ ज़्यादा देर लटकी रही तो शायद किसी की नज़र उसके ऊपर पड़ जाए। इसीलिए उसने अपने भाई से ये जिद की कि जिस खेल के साथ वो आज तक अपने सारे शोज़ को ख़त्म करते आए हैं, आज उस खेल से शो की शुरुआत करनी चाहिए। अब हम आज के शो के क्लाइमैक्स पर आते हैं। स्पॉटलाइट के दो गोल घेरे सिर्फ उतनी ही जगहों में रोशनी कर रहे थे जहां दोनों भाई अलग-अलग एक दूसरे के सामने खड़े थे। बाकी पूरे स्टेज पर हर जगह अंधेरा था। मेफिस्टो ने नकली पिस्तौल को पकड़ते हुए अपने दोनों हाथों को ऊपर उठाया। उसने अपने आप को सही जगह पर खड़ा किया था और मैं समझता हूं कि उसने इन सारी चीज़ों की इतनी अच्छी प्रैक्टिस की होगी कि उसकी हर एक गतिविधि एकदम सहज सी लगे। वो छोटी पिस्तौल उसके सिर पर ठीक इतनी ऊंचाई पर लटकी हुई थी कि हाथ सिर से ऊपर उठाने के बाद उसकी उंगलियां बड़े आराम के साथ उस तक पहुंच सकें। अगर हमेशा की तरह उसके हाथ नंगे होते तो इस बात का पता लगने की संभावना थी कि उसके हाथों में नकली पिस्तौल के अलावा और भी कुछ है। इस खतरे से बचने के लिए उसने अपने हाथों में काले दस्ताने पहने। छोटी पिस्तौल को पकड़कर उसने इलास्टिक के साथ चिपका दिया और अपने दोनों हाथों को सामने खड़े जादूगर की तरफ तान दिया। अब उसके हाथों में एक की बजाय दो पिस्तौलें थीं, जिनमें से एक हॉल में बैठे दर्शकों की नज़रों से अदृश्य थी। हॉपकिंस ने जादूगर गोलकुंडा के आखिरी पलों को याद करते हुए कहा, लेकिन मेरे ख्याल से जादूगर गोलकुंडा ने उसे देख लिया था और इसीलिए मरने से एकदम पहले उसके चेहरे पर आश्चर्य और उलझन के भाव उभरे थे। मैंने उन भावों को एकदम साफ साफ देखा था। उस वक्त मुझे ये लगा कि मेफिस्टो के पीछे किसी को देखकर शायद वो हैरान हुआ था। मिस्टर हार्लेन ने आगे कहा, मेफिस्टो ने छोटे पिस्तौल से गोली चलाई और उसके साथ ही अपनी पकड़ ढीली कर दी। उस समय सबकी नज़रें स्टेज पर गिरते हुए गोलकुंडा पर जमी हुई थीं। इलास्टिक के जोर से छोटी वाली पिस्तौल पाइप से जाकर लिपट गई। जाहिर है बाद में मौका मिलते ही मेफिस्टो उस छोटी पिस्तौल को वहां से खोल लेता और किसी नदी नाले में फेंक कर उससे छुटकारा पा लेता और इसी के साथ ही उसके अपराध का वो अकेला सबूत नष्ट हो जाता। कोई भी इस बात का ज़रा भी अंदाज़ा नहीं लगा पाता कि मेफिस्टो ने ही उन सबके सामने अपने भाई की ऐसी क्रूर हत्या की थी।
बाद में तो खैर ये बात मशहूर हो जाती कि सैकड़ों दर्शकों के सामने किसी पिस्तौल के भूत ने जादूगर की जान ले ली और परिवार का अगला वारिस होने के नाते बैरोनेट की पदवी और सारी चल अचल संपत्ति का मालिक मेफिस्टो बन जाता। इतना कहकर हार्लेन चुप हो गया। हॉपकिंस ने उसे तारीफ भरी नज़रों से देखते हुए कहा, अपनी तरफ से तो बहुत ही शानदार चाल चली थी मेफिस्टो ने, लेकिन आपने अपनी अक्लमंदी से उसकी चाल को असफल कर दिया मेरे दोस्त। इसके लिए आप वाकई बधाई के पात्र हैं। और अब मेरे ख्याल से हमें चलकर फ़ौरन मेफिस्टो को गिरफ्तार कर लेना चाहिए। ये कहानी आपको कैसी लगी इसके बारे में अपनी राय कमेंट बॉक्स में शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। जल्दी ही एक और कहानी के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।